तेलंगाना के सब लोग जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ने जो वाइदे किये थे उन वाइदों को कॉंग्रेस पार्टी पूरा कर रही है तेलंगाना लो प्रजानी कानी के अंदर की तेलसू ये माट आईते में में निकलम हुंदू ये गैरेंटी से दे चेपयमो अन्नी गैरेंटी सू इची माट निलबेट कुंटर विश्यों मी अंदर की तेलसू हिंदूस्तान में 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी है मगर तेलंगाना में तेलंगाना की सरकार ने 30,000 लोगों को सरकारी नौकरी दी है और कुछी समय में 50,000 और लोगों को सरकारी नौकरी मिलने जा रही है मत्तम बारत देशम लो निरुद्ध्योंग समस्य चाला तीवरंगा उन्न ये समय उनलो मन तेलंगाना प्रभुत्तों मुपई वेला उद्ध्योंगालू अलड़ी इचिंदी मरो याबै वेला उद्ध्योंगालू गुडा इव्वबोत्र विच्यने मन जेसनानू तो जैसा हमने तेलंगाना के साथ किया वैशा ही हमने अपने मेनिफेस्टों के साथ किया ये ये जो मेनिफेस्टों है ये हिंदुस्तान की जंता की आवास है ये कॉंग्रेस पार्टी की अवाज नहीं है आपके दिल में जो था लाकों लोगों के दिल में जो था उसे कॉंग्रेस पार्टी ने सुना और उसे हमने मैनिफेस्टों में डाला ये मैनिफेस्टों के व MEL कॉंग्रेसपाटीे मैनिफेस्टों कादू बारत देश हाओ फरज ल्यों का कोरी का ओए मने रखऊ ये मनिफेस्टों तैइश दंजर इंदी मी मनसलोव न मात इ dalam डंफ जो प्रतिपों। ज़ितने मिनिफेस्टों की आत्मा जो है वो पांच गारंटीज की है यह मैनिफेस्टों लो आई दो क्या डेन्टी लूँ जैने मैनिफेस्टों का आत्म लाणटीपने मना जेश्चनानों सबसे पहले पेरोजगारी के लिए कि हिंदुस्तान के युवाव के लिए साल में एक लाख रुपे की सैलरी वाली नोकरी हर युवा को मिलेगी बारत देशन लो निरुध्योग अंदर की अतित्वरलो बारत देशन लो निरुध्योग अंदर की लक्षरूपाईल जीतन तो उद्योग में पिछे बोथ नामो तो हमने एक अप्रेंटिशिप का कानून बनाया है में मो अप्रेंटिशिप अंटे ट्रेनिंगो मरी ट्रेनिंग इसे कारक्रम मंगुणा मदल बेड़त नमो इसमें हिंदुस्तान के हर युवा को जैसे हम मन्रेगा में रोजगार की गैरंटी देते हैं वैसे हिंदुस्तान के हर युवा को एक साल की अप्रेंटिशिप की गैरंटी मिलेगी मन्रेगा लो ये विदंगाई ते ग्रामी न युवत की उपादिकल पिस्तु नमो मत्तम बारत देशम लो युवत की ओका समस्त्रम पाटू अप्रेंटिशिप को ट्रेनिंग इसे गैरंटी इवा बोत नमो ये पब्लिक सेक्टर में होगी प्राइवेट सेक्टर में होगी हेल्थ केर सेक्टर में होगी एजुकेशन सेक्टर में होगी सब सेक्टर में हम हिंदुस्तान के युवाओं को एक साल की अप्रेंटिशिप एक लाख रुपै की देंगे और ये युवाओं के लिए हमने सिरफ एक बात रखी है क्योंकि बाशन कि ले इतना टाइम नहीं है तो जो सब कुछ हम कर रहे हैं वो मैं बोल नहीं रहा हूँ सिर्फ एक युवाओं की गयानेटी यहाँ के सामने रख रहा हूँ मगर अगर आप मैनिफेस्टों में देखेंगे तो युवाओं के लिए अनेक और वायदे हमारे मैनिफेस्टों में हैं उद्योगार जैसे माहिललो रंड उद्योगार जैस्टों में देखेंगे एक उफिस में जाकर या मज़़ूरी करकर और दूसरी घर में जो वो अपने बच्चों की और परिवार की रक्षा करती हैं उनके लिए काम करती हैं महीललू लेबरगा फुलाल लो आफिस लो पंजेस्टू इंटिरु गुड़ा मतवू छुष कुंटारू रोंडू उद्योगाल जेस्टूना जेप्पी नेंपाविस्टूनानू और हिंदुस्तान में मोधी सरकार के आने के बाद करोणों लोग फिर से गरीबी में घुज हैं बारत देशन लो नरेंद्र मोधी प्रभु तोच्चित्रवाता चाला बंदी मल्ली निरुपेद लाई पोयारू इसलिए हम एक नारी न्याय कानून लाएंगे अंधुकोस में नारी न्याय अंटे महीले लेकू न्यायों में थिश्करावोत नमों नारी न्याय हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार की एक महिला के बैंक अकाउंट में साल में एक लाख रुपेद डालेगी ये क्रांतिकारी कदम है इससे पूरे देश का चहरा बदल जाएगा आप सोचिए हिंदुस्तान के सबसे गरीब परिवारों को कम से कम एक लाख रुपिया सीधा बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार देने जा रही है आलो चल जेंडी निरुपेद कुटुमबाल की राबोये कॉंग्रेस प्रबुत्तों प्रती कुटुमबाल की प्रती समस्राओं लक्ष्य रुपालिवा बोतन येपी ने मना यसनानूं इसका मतलब हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा परिवार नहीं होगा जिसकी आमधनी एक लाख रुपेद प्रती साल नहीं होगी अन्टे मत्तम भारत देशम लो उक्का कुटुमबारी गुडा आदायों समस्राओं आदायों लक्ष्य रुपाल गंटे तक्वा उंडबोदों येपी ने मना यसनानूं तीसरा वाइदा किसान नियाए आप जानते हो कि आज हिंदुस्तान में रोज हजारों किसान आतम हत्या करते हैं इस देश में रोज तीस किसान आतम हत्या करते हैं इस देशन लो प्रती रोज हो मुपई मन्दी रहित लो आतम हत्या चेस कुण्टू नारू नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का सोला लाख करोर रुपिया कर्जा माफ किया है मगर किसानों का एक रुपिया कर्जा माफ नहीं किया कानि रही तुलकी ओक्कर रुपाय गुडा रुणमाफी चेले दू इसलिए किसान न्याय के माधियम से हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे और लीगल MSP की गैरंटी देंगे अंदको समय केंद्रमलो रावो एक कॉंग्रेस प्रभुत्तों रही तुरुनमाफी चेव ओतुन दी कनीस मदद तरा MSP की चट्टपदत कालपिस्तों जेपिने मना जेस्तानों हिंदुस्तान के किसानों को उनके प्रोडक्स के लिए उनके प्रोड्यूस के लिए मिनिममम सपोर्ट प्राइस कानूनी मिनिममम सपोर्ट प्राइस मिलेगी और स्वामी नातन फॉर्मिला के मुताबिक मिलेगी मज़ूरों के लिए हिंदुस्तान में हम मिनिमम वेज लाएंगे मन्रेगा के लिए और दूसरे मज़़ूरों के लिए कम से कम 400 रुपे प्रती दिन की मिनमम वेज हम लागू कर देंगे मन्रेगा लोगानी इतरा पन लोगानी कनीस वेतनालू मिनिममम वेज रोज की नाल गुंदल रुपेलू प्रकटिंचे बोतनामू और पांचमा वाइदा चाहिद सबसे जरूरी और एतिहासिक वाइदा हिंदुस्तान में पचाहस परसेंट आबादी पिछडे वर्क की है बारत देशन लो याबई परसेंट जनाबा वेनुको बड़ी तरगत न वालू पंदरा परसेंट आबादी दलितों की है फदियन परसेंट जनाबा दलित लो नदी आठ परसेंट आबादी आदिवासियों की है एनिमीदी परसेंट गिरिजन लो आदिवास लो नरू पंदरा परसेंट आबादी माइनोरिटीज की है फदियन परसेंट माइनोरिटी लो जनाबा वो नदी और 5% अबादी गरीब जेनरल कास्ट की है अगर आप इन सब को मिला दें तो 90% अबादी इन लोगों की बनती है मगर आप अगर हिंदुस्तान के संस्ताओं को देखो इंस्टिटूशन्स को देखो बड़ी-बड़ी कमपनियों को देखो तो इन में से आपको कोई भी उन कमपनियों में उन इंस्टिटूशन्स में उन संस्ताओं में नहीं दिखाई देता इन 90% जनापार इंची इपड़ु व्यवस्त लो, इन्स्ट्यूशन्स लो यवरू मीक आउपडरू